केंदर का एहलान 80 क्रोड लोगों को 2 रूपई किलो के दाम पर मिलेगा गेहूं करोना वाइरस जिसी बड़ी महामारे से निपटने के लिए केंदर सरकार लगातार बड़े कदम उठा रही है पधर मंत्री नरेंदर मोधी के द्वार मंगल वार को एलान किये गए अकेश दीन के लोग डाउन का आज पहला दीन है देश के अलग अलग हिसों में टेरोरी समान लेने के लिए लोग संकों पर दिखाई दिये इस दोरान सोसल डिस्टैंसिंग का भी एक संदेश देखने को मिला दूसरी और केंदर सरकार ने केविनेट बेठेक में 80 क्रोड लोगों को सस्ता नाज देने का फैसला लिया तो आप एक केंदर सरकार ने 80 क्रोड लोगों को 2 रूपए किलो गेहूं चावल देने के लिए ये बड़ी कदम उठाई है जैसे कि आप लोगों को करोना वाइरस पूरे इंडिया में फेल चुका है और इंडिया में नहीं बलकि पूरे विस्व में ये करोना वाइरस फेल चुका है और इसको लेकर के ने बहुत बड़े कदम उठाए हैं और चलिए देखते हैं कुछ और न्यूज इसमें आये हैं पीछे उसके अपडेट हम आपको दिखाते हैं लक्नवों में बीवजार अस्पैंट फैमिली वजार मार्मार्ट और अन्य सूपर मार्केट खाद ही जरूरी है और यहां पर देखें केंद्रिय केविनेट में फैसला हुआ कि अब देश के 80 क्रोड लोगों को 2 रूपये पर 3 किलो के हिसाब से ग्यों और 3 रूपये पर 3 किलो के हिसाब से चावल दिये जाएंगे कोरोना वायरस के चलते यह फैसला अगले 3 मेहने तक लाग सेवाइं दी जाएगी 80 क्रोड लोगों को यह सेवा दिया जाएगा उन लोगों बंचित रहें इसमें जो लोग सरकार को इंकम टेक्स देते हैं उन लोग इन सेवाओं से बंचित रहेंगे बाकि बाद जो भी अमिर लोग हैं गरीब लोग हैं उन सारों लोगों सारे लोग हैं। अगर आपने अभी तक यूटिव चैनल को ससक्राइब कर लिए और बैल आईकन को प्रेस कर लिए। जャलें दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए अपडेट लेकर के तब तक लिए बाइ।